नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे मानवीकरण अलंकार के बारह उदाहरण। ये मध्य प्रदेश की बोर्ड परीक्षाओं में व लोकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। वैसे तो मैंने मानवीकरण अलंकार के ऊपर एक वीडियो भी बना रखा है, और भी मैं बता देता हूँ। मानव, यहाँ पर लिखा है मानवी मतलब मानव, अर्थात प्रकृति की वह वस्तुएँ जिनको हम मानव का रूप बता देते हैं। प्रकृति की वह वस्तुएँ जिनमें कोई जान नहीं होती है, जड़ वस्तुएँ, जैसे कि पेड़, पौधे, नदी, तालाब, पहाड़, चंद्र, तारे, नक्षत्र, सुबह, संध्या, इन सब में कोई जान नहीं होती है, परंतु हम इनको मानव का रूप बता देते हैं काव्य में। वहाँ पर ही मानवीकरण अलंकार होता है दोस्तों। प्रकृति की जड़ वस्तुओं को जब हम मानव का रूप बता देते हैं, वहाँ पर मानवीकरण अलंकार होता है। जड़ मतलब जिसमें कोई जान नहीं होती है मतलब जो चलना, फिरना, नाचना, ये क्रिया नहीं कर सकते हैं। पहला उदाहरण देखते हैं हम, किस लय का आंचल डोल रहा। ये लहर से ली गई पंक्ति है, जयशंकर प्रसाद जी की है ये। किस लय का आंचल डोल रहा। किस लय, किस लय मतलब होता है दोस्तों पत्ता। अब पत्ता, पत्ते को क्या बता दिया? आंचल, मतलब पत्ते को आंचल का रूप बता दिया और पेड़ पर क्या कर रहा है? और डोल रहा है। मतलब डोलता कौन है? मनुष्य डोलता है, मानव डोलता है, परंतु यहाँ पर पत्ते को डोलता हुआ बता दिया और पेड़ों का क्या बता दिया? आंचल। पत्तों को पेड़ों का क्या बता दिया? आंचल। जबकि आंचल कौन धारण करती है? औरत। अगला है, तुंग हिमालय के कंधों पर छोटी बड़ी कई झीलें हैं। दोस्तों ये नागार्जुन जी की पंक्ति में से लिया गया है, बादल को घिरते देखा है। अब देखिए क्या लिखा है, तुंग हिमालय के कंधों पर, तो हिमालय के क्या बता दिए गए? कंधे। क्या बता दिए गए? कंधे। ये प्रतियोगिता परीक्षाओं में व एमपी बोर्ड की परीक्षाओं में, लोकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। एक पंक्ति दी जाती है कि पहचानिए इसमें आप अलंकार कौन सा है। तो आपको ये देखना है कि यहाँ पर पर्वत के कंधे कैसे हो सकते हैं। कंधे तो किसके होते हैं दोस्तों? मानव के। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार है? मानवीकरण, अर्थात एक जड़ वस्तु को मानव का रूप बताया गया है। तीसरा उदाहरण हम देखते हैं, अंबर पनघट में डूबो रही तारा घट उषा नागरी। यानी कि यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जयशंकर प्रसाद जी की पंक्ति है, ये ये भी लहर से ली गई है। लहर इनकी काव्य रचना है। उषा, उषा को काय का रूप बताया गया है दोस्तों? नारी का। यानी कि एक उषा स्त्री के रूप में प्रकट हुई है, मतलब सुबह स्त्री के रूप में प्रकट, प्रकट हुई है और उसने तारों को तोड़कर मटका बना लिया है, घट बना लिया है और वो अंबर रूपी पनघट पर खड़ी होकर धरती में डुबो रही है, जबकि उषा ऐसे कैसे कर सकती है? ठीक है, तो यहाँ पर उषा को स्त्री का रूप बताया गया है, तो इसलिए यहाँ पर मानवीकरण अलंकार है। अगला है, अरुण की एक किरण अब अमलान, अधिक अलसाई हो अभिराम। अरुण मतलब होता है सूर्य तो सूर्य की एक किरण अलसाई हुई है और श्रद्धा के गालों पर क्या कर रही है? विश्राम। ये कामायनी की पंक्तियाँ दोस्तों, कामायनी से लिया गया, कामायनी की पंक्तियाँ हैं ये, और जयशंकर प्रसाद ने लिखी है, क्या बोल रहे हैं? अरुण की किरण, अरुण मतलब सूर्य की एक किरण भी अमलाम, अमलान अधिक अलसाई हो अभिराम, यानी कि अलसाई हुई नज़र आ रही है श्रद्धा के गालों पर। अगला है, लगी वनस्पतियाँ अलसाई, मुख धोती शीतल जल से, यानी कि सुबह का वर्णन है इसमें तो ये वनस्पतियाँ अलसाई हुई उठ रही हैं अब, और सुबह सुबह क्या कर रही है, अपने मुख धो रही हैं। तो मुख कैसे धो सकती हैं वनस्पतियाँ? तो यहाँ पर वनस्पतियों को मानव का रूप बताया गया है, इसलिए यहाँ पर मानवीकरण अलंकार है। मानवीकरण अलंकार में दोस्तों फैंटेसी शैली होती है, कल्पना, काल्पनिक। छठा देखते हैं हम, मेघ आए बड़े बन ठन के संवर के। तो यहाँ पर मेघों का वर्णन हुआ है दोस्तों, जो बादल आए हैं, कैसे आए हैं आज, बन ठन कर संवर कर आए हैं, जैसे कोई रंगीला राजा आता है, जैसे कोई हमारे श्री कृष्ण आते हैं, सर समझ कर आते हैं। तो यहाँ पर मेघों को एक छेले का रूप बताया है, मतलब छलिया का रूप बताया है, सांवले सलोने का रूप बताया है। तो एक मेघ जो बादल होता है वो आदमी कैसे हो सकता है, बन ठन कैसे सकता है वो। अगला है सातवां उदाहरण, मेघमय आसमान से उतर रही संध्या सुंदरी परी धीरे धीरे। अब तो ये आपको समझ में ही आ गया होगा, आसमान से संध्या रूपी, संध्या को क्या, संध्या सुंदरी मतलब संध्या को क्या बता दिया, एक स्त्री बता दिया, सुंदरी बता दिया और परी बता दिया, और धीरे धीरे नीचे उतर रही है। तो यहाँ पर संध्या कोई स्त्री कैसे हो सकती है, जबकि संध्या तो संध्या ही होती है, संज्ञा है वो तो, जबकि यहाँ पर संध्या को सुंदरी का रूप बता दिया। अगला है आठवां, लो यह लतिका भी भर लाई मधु मुकुल नवल रस गागरी। ये भी लहर की पंक्तियाँ दोस्तों। मानवीकरण अलंकार छायावाद की कविताओं में बहुत अधिक देखने को मिलता है। लो यह लतिका भी भर लाई, लतिका मतलब दोस्तों क्या होता है, बेलें, बेलों के अंदर जो फूल होते हैं, तो फूल ऐसे लग रहे हैं जैसे कोई सुंदरी स्त्री अपने सिर पर कलश धारण कर लेती है। तो यहाँ पर भी लतिकाओं को स्त्री का रूप बताया गया है, और जो उनके फूल है, जो रस से भरे हुए, पराग से भरे हुए फूल है, उनको गागर का रूप बताया गया है। जबकि ये तो सब क्रियाएँ होती हैं दोस्तों प्रकृति की। नवा है, वन सारदी चंद्रिका चादर ओढ़े, यानी कि चाँद को कैसा बताया, चादर ओढ़े हुए बताया है। तो चाँद कैसे चादर ओढ़ सकता है, चादर तो स्त्री ओढ़ती है, मनुष्य ओढ़ता है। दसवां है, यह धरती कितना देती है धरती माता। ये सुमित्रा नंदन पंत की पंक्तियाँ हैं दोस्तों कि बचपन में मैंने पैसे बो दिए थे, आहा बचपन कितना, आहा धरती कितना देती है। तो यह धरती कितना देती है धरती माता। तो दोस्तों धरती माता कब बनी? छायावाद में। धरती ने गर्भ कब धारण किया? छायावाद में। धरती बहन कब बनी? छायावाद में। धरती दुल्हन कब बनी? छायावाद में। तो यहाँ पर धरती को माता का रूप बताया गया, जबकि धरती माता कैसे हो सकती है? धरती तो एक ग्रह है, तो ये माता का रूप कैसे बताया? लेकिन छायावाद में धरती को माता दुल्हन के रूप में देखा गया है। अगला है, ये भी इनकी पंक्तियां सुमित्रा नंदन पंत की। पतली चौड़ी फलियां, उफ उनकी क्या गिनती, लंबी लंबी उंगलियों सी नन्ही नन्ही। यानी कि उन्होंने फलियों को कैसा बताया रूप? उंगलियों के समान। यानी कि फलियों को बताया है उंगली। जब जो बालोर की फली होगी थी, उनके सेम की फली जो होगी थी, बालोर मतलब सेम और सेम मतलब बालोर, तो उसकी जो फलियां होगी थी, फलियां कैसी थी? मनुष्य की उंगलियों की भांति। जबकि फलियां उंगलियों की भांति कैसे हो सकती हैं? तो यहाँ पर भी मानवीकरण अलंकार है। बारहवां है दोस्तों, ये पंचवटी खंड काव्य से लिया गया है। ये सुमिता मैथिली शरण गुप्त है इसके रचयिता। बंद नहीं अब भी है, बंद नहीं अब भी चलते हैं नियति नटी के कार्यकलाप। यहाँ पर प्रकृति को कैसा बताया? नटी। नटी मतलब जादूगरनी, मतलब नट मतलब जादूगर, जादू का खेल दिखाने वाली, नाच गाना दिखाने वाली। तो प्रकृति नटी कैसे हो सकती है? एक स्त्री कैसे हो सकती है? तो यहाँ पर क्या है दोस्तों, मानवीकरण अलंकार है। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिए।